हाँ जी, आ जाओ प्यारे बच्चों। ऑडिबल विजिबल हूँ मैं? देखो, हाय, ऑडिबल विजिबल हूँ? चलो um, एक बार मुझे मैसेज करके आप बता दोगे कि मैं ऑडिबल और विजिबल हूँ।
चलो um, एक बार मुझे मैसेज।
ओके फाइन। सो मैं कोशिश करूँगी कि जल्दी से जल्दी छोटी से छोटी क्लास में तुम लोगों का earthworm तुम्हें पढ़ा दूँ, क्योंकि earthworm मैंने एक बार भी नहीं पढ़ाया है यूट्यूब पे, तो क्योंकि earthworm से 2021 में क्वेश्चन आया था। सो मैं कोशिश कर रही हूँ कि चाहे एक दिन पहले ही सही, बट एटलीस्ट मैं तुम लोगों को earthworm करा दूँ पक्का से, ठीक है। सो earthworm करना शुरू करते हैं। मैं हैंड रिटन नोट्स लेके आई हूँ तो उससे तुम्हें ज़्यादा ईजिली समझ में आ जाएगा। फिर एनसीईआरटी की भी रीडिंग कर लेंगे एक बार। unacademy पे हमारा बैच शुरू हो रहा है, मेरा बैच शुरू हो रहा है पर्सनल मेंटरशिप 2023 के लिए 22 जुलाई से। सो उसके रिगार्डिंग आप कांटेक्ट कर सकते हैं unacademy की हेल्पलाइन पे, या आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैं आपको हेल्पलाइन दे दूंगी, आप वहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपको कोड डालना है कोई भी unacademy का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए, code RITU to get maximum discount and to enter my batch. Earthworm की बात करते हैं, आइए। देखो, earthworm को फ्रेंड ऑफ फार्मर भी कहा गया है। I don't know, ये मैं एक बार इसको earthworm को फ्रेंड ऑफ फार्मर भी कहा गया है। क्यों? क्योंकि ये ना मिट्टी को खाते हैं और मिट्टी में जो भी ह्यूमस होता है उसको डाइजेस्ट करके अपना न्यूट्रिशन लेते हैं और फिर जो बाकी की मिट्टी है उसको एज वॉर्म कास्टिंग्स बाहर निकाल देते हैं। तो ये बेसिकली सॉइल को पोरस बनाते हैं। कॉन्टिन्यूसली ये मिट्टी में बरो करते रहते हैं, उसको खाते रहते हैं और एज वॉर्म कास्टिंग निकालते रहते हैं, मिट्टी को पोर, पोरस कर देते हैं। दूसरी बात, ये वर्मी कंपोस्टिंग में हेल्प करते हैं। Manure banana with the help of earthworms is called vermi composting, ठीक है। वर्म से याद कर लो कि भैया earthworm के हेल्प से अगर आप कोई मैन्योर बना रहे हो तो वो वर्मी कंपोस्टिंग है। एंड then ये फिशेज को, जैसे आपको फिश पकड़नी है तो आप उसको चारा डालते हो ना, ऐसे हुक में फंसाते हो, तो एज अ बेट भी काम आते हैं। ये तीन फंक्शंस एनसीईआरटी में तुम्हें दिए गए हैं।
अगर आप Earthworm के बेसिक फर्स्ट पैराग्राफ की बात करो तो भैया इंडियन Earthworm का जो जीनस दिया हुआ है वो दो दिया हुआ है, फेरिथिमा एंड लम्ब्रिकस। इसको लम्ब्रिकॉइडस से कंफ्यूज नहीं करना, जो अस्कैरिस लम्ब्रिकॉइडस होता है वो बिल्कुल ही अलग है, राउंड वॉर्म है, ये एनालिडा का मेंबर है, ठीक है। फाइलम एनिलिडा, किंगडम एनिमेलिया। इनकी बॉडी अब तुमने भी बारिशों में देखा होगा, रेडिश ब्राउन बॉडी होती है, टेरेस्ट्रियल होते हैं, ये पानी में नहीं रहते, इनवर्टिब्रेट है, नॉन कॉर्डेट है, है ना। एंड ये रहते हैं अपर लेयर ऑफ सॉइल में। During day they live in burrows, burrows में रहते हैं, made by boring and swallowing the soil. दिन के समय क्या करते हैं, अपने बरोज में चले जाते हैं, जो ये इन्होंने मिट्टी खोद खोद के खा खा के जो अपने बरोज बनाए होते हैं। फीकल डिपॉजिट्स को इनकी वॉर्म कास्टिंग्स बोलते हैं। तुमने सर इसमें बारिशों में देखे होंगे ऐसे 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 कुछ ऐसे ऐसे पड़े होते हैं ना वॉर्म कास्टिंग्स। Then morphology पे चलो, जो एनसीईआरटी में मॉर्फोलॉजी दी हुई है ये मैंने इस डायग्राम में बनाई हुई है, ध्यान से देखो। इसके पास टोटल 100 टू 120 सेगमेंट्स होते हैं, जिसके हर सेगमेंट को हम मेटामियर भी कह सकते हैं, जिसके हर सेगमेंट को तुम मेटामियर कह सकते हो। पहली बात तो ये याद करना है कि कितने मेटामियर्स हैं, 100 से 120 मेटामियर्स हैं। क्लियर? जो स्टार्टिंग वाला जो फर्स्ट मेटामियर है उसको हम पेरिस्टोमियम कहते हैं, जिसमें आपका माउथ होता है, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन है ये पेरिस्टोमियम है, जिसके आगे यहाँ पे माउथ है। इसके नाक जैसी एक स्ट्रक्चर निकला होता है, वो फर्स्ट सेगमेंट नहीं है, वो जस्ट एक प्रोजेक्शन है जिसको हम प्रोस्टोमियम कहते हैं, ठीक है। ये सेंसरी है और इसी अपने नाक जैसे इससे ऐसे छेद करता है मिट्टी में। They force open the cracks in soil, ठीक है। सो ये प्रोस्टोमियम है, ये फर्स्ट सेगमेंट नहीं है, उसके नीचे पेरिस्टोमियम है, ये फर्स्ट सेगमेंट है जिसपे माउथ है, आंखें नहीं होती इनके पास, ठीक है। सिर्फ लाइट रिसेप्टर सेल्स होते हैं जिससे लाइट इंटेंसिटी का पता चलता है, they don't have eyes, ठीक है। उसके बाद ऐसे 100 से 120 सेगमेंट्स है। Then हर सेगमेंट के बीच देखो माउथ यहाँ पे होता है, इसके पास ये पूरा कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, मतलब इसका डाइजेस्टिव सिस्टम यहाँ से शुरू होके यहाँ पे एनस पे वो होएगा। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम उससे आ गया था, राउंड वॉर्म से आ गया था, तो इसके पास भी कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है। अब देखो हर सेगमेंट के बीच में एस शेप्ड सीटा होते हैं, ऐसे एस शेप्ड सीटा काइटिन के बने होते हैं। Seta which are chitinous structures for locomotion, ऐसे ऐसे एस शेप्ड सीटा होते हैं एंड वो मूवमेंट करने में हेल्प करते हैं, लोकोमोशन करने में हेल्प करते हैं। तो बेसिकली तो ये मसल्स से करते हैं लोकोमोशन, लेकिन सीटा भी होते हैं। सीटा कहाँ प्रेजेंट नहीं होता? एक तो फर्स्ट सेगमेंट में सीटा नहीं प्रेजेंट होता, यार मुंह के पास क्यों सीटा ला रहे हो किसी के, है ना, क्यों यहाँ पे कांटे, मुंह के खुद के कांटे चुभ जाए। एक इसकी पूंछ में लास्ट सेगमेंट के पास सीटा नहीं होता, और एक इसके क्लाइटेलम में सीटा नहीं होता। क्लाइटेलम क्या होता है?
फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन सेगमेंट में एक ग्लैंडुलर रीजन होता है, ठीक है, जो आगे जाके ककून बनाता है, ककून को सिक्रेट करता है। ककून में इनके एग्स और जो स्पर्म है उनका मिलन होता है, वहां पे फर्टिलाइजेशन होती है, ठीक है। तो वो जैसे कॉकरोच में ऊथीका था जहाँ पे मिलन होता है, वैसे इनका ककून होता है। तो ऊथीका वहाँ पे फीमेल के कौन से ग्लैंड से रिलीज होता है, कोलेटरल ग्लैंड से रिलीज होता है। यहाँ पे इससे शुरू होता है, ककून क्लाइटेलम से रिलीज होता है, ठीक है। अब इसमें मेल फीमेल नहीं होता Earthworm में कि भैया मेल के क्लाइटेलम से होता है या फीमेल के क्लाइटेलम से होता है, नहीं, दोनों ऑर्गन्स है, दोनों में एक में ही मेल और फीमेल दोनों के दोनों एम्बेडेड हैं अंदर, ठीक है। अब देखो इनके फिफ्थ सिक्स्थ सेवेंथ, मतलब फिफ्थ और सिक्स्थ के बीच में, सिक्स्थ और सेवेंथ के बीच में, सेवेंथ और एट्थ के बीच में और एट्थ और नाइन्थ के बीच में जो सेप्टम है ना, ये इनका पूरा आ, वो होता है, मेटामेरिज्म होता है। मतलब वो बाहर से भी सेगमेंटेड है या अंदर से भी सेगमेंटेड है। जैसे एक ट्रेन जो है अंदर से सेगमेंटेड होती है ना, रेल के डिब्बे बीच में ऐसे ऐसे सेगमेंटेशन है, वैसे इनके हर उसमें सेगमेंटेशन है। तो इनको सेप्टम बोलते हैं। तो ये सेप्टम पे लगे होते हैं, ठीक है, पाउचेज लगे होते हैं, पांचवें और छठे के सेप्टम पे लगा होता है, मतलब पेयर है, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, फिर छठे और सातवें में एक यहाँ पे एक यहाँ पे, फिर सातवें आठवें में, फिर आठवें नौवें में यहाँ पे यहाँ पे। इन पाउचेस को स्पर्माथीका बोलते हैं, जिससे कि जब ये मेटिंग करेगा ना किसी और वॉर्म से, जब सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकती यहाँ पे, सेल्फ फर्टिलाइजेशन नेचर को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, तो दोनों सेक्सेस होने के बावजूद भी ये खुद से सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं करेगा, ये किसी और वॉर्म का स्पर्म लेगा। स्पर्म के पैकेट आएंगे दूसरे वॉर्म से, जैसे कि कॉकरोच में आते हैं स्पर्मेटोफोर बोलते हैं ऐसे पैकेट्स को, तो वो इन पैकेट्स को स्टोर कर लेता है। जैसे कि बिल्कुल कॉकरोच में स्पर्माथीका था ना, छोटे छोटे पाउचेस थे, वैसे यहाँ पे आठ पाउचेज हैं, ठीक है। देन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन को क्लाइटेलम बोलते हैं, इससे पहले प्री क्लाइटेलर रीजन बोलते हैं क्लाइटेलम से पहले, और इसके बाद पोस्ट क्लाइटेलर रीजन बोलते हैं, ठीक है। एंड देन बस इस डायग्राम में इतना ही है, no seta on first last and the clitellum, ठीक है। अब यार क्लाइटेलम इतना सॉफ्ट सॉफ्ट सा पार्ट है, क्यों इसके ऊपर कांटे लगा रहे हो, है ना, बेचारे कांटे लगाने दिक्कत आ जाएगी ककून कुकून रिलीज करने में, तो सीटा यहाँ पे मत लगाओ। इतना पार्ट एनसीईआरटी से पढ़ ले हम लोग, छोड़ो अब एनसीईआरटी नहीं पढ़ेंगे, रहने दो। एनसीईआरटी तुम लोग पढ़ोगे, जो मैंने बोला है एग्जैक्टली वही बातें एनसीईआरटी में लिखी हुई है, मैं पढ़ा भी दूंगी, पर एक बार यहाँ पे देख लो। नेक्स्ट बात एनाटमी पे आ जाओ, तो इतनी बात तो मॉर्फोलॉजी में दी हुई है। अब अगर तुम Earthworm की एनाटमी पे आ जाओ तो पहला जो एनाटमी दी हुई है वो बॉडी वॉल की एनाटमी दी हुई है, ठीक है। बॉडी वॉल इसकी सबसे पहले थिन नॉन सेलुलर क्यूटिकल है, मतलब बिना सेल्स की बनी हुई एक पतली सी लेयर है, सेल्स नहीं है इसमें, इसको क्यूटिकल बोलेंगे। उसके नीचे इसकी एपिडर्मिस होगी, जो मैंने ऑरेंज सेल्स से बनाई हुई है, ये वाली, ये कॉलमनर सेल्स की है, देखो दिस इज कॉलमनर सेल्स, ठीक है। तो एक single layer of columnar cells है, प्लस यहाँ पे सिक्रेटरी ग्लैंड्स है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसकी एपिडर्मिस मॉइस्ट है। क्यों है मॉइस्ट भैया? क्योंकि इसकी रेस्पिरेशन एपिडर्मिस से होनी है, इसके पास कोई रेस्पिरेटरी अलग से ऑर्गन नहीं है, तो इसको मॉइस्ट रखने के लिए ये जो एपिडर्मिस है ये ग्लैंडुलर होती है। उसके नीचे इसकी मसल्स की लेयर आती है जिसमें आपको आउटर सर्कुलर मसल मिल रहा है और इनर आपको लॉन्गिट्यूडनल मसल मिल रहा है। ये मैंने तुम्हें लर्न भी कराया है। ह्यूमंस की एलिमेंट्री कैनाल से बिल्कुल उल्टा होता है। ह्यूमन की एलिमेंट्री कैनाल में क्या होता है? इनर सर्कुलर होता है, बाहर लॉन्गिट्यूडनल होता है, इसका उल्टा होता है, ठीक है। इनकी कॉन्ट्रैक्शन से Earthworm जो है वो मूव करता है। अगले पार्ट पे आ जाओगे, एलिमेंट्री कैनाल। देखो एलिमेंट्री कैनाल तो भैया मुंह से शुरू हो गई आके एनस तक है, तो फर्स्ट से लास्ट सेगमेंट के बीच में पूरी आपको एलिमेंट्री कैनाल मिलेगी, पर उसकी मॉडिफिकेशंस हैं। अब देखो मुझे नहीं लगता कि अगर आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आना हुआ तो ये क्वेश्चन आएगा कि बताओ गिजार्ड का कौन से सेगमेंट से कौन से सेगमेंट तक है, हम तो पागल हो जाएंगे सेगमेंट लर्न करते करते। So we will focus on learning the parts of alimentary canal कि किस पार्ट का क्या फंक्शन है। मुंह से शुरू हुई, उसके बाद बक्कल कैविटी आई जो कि फर्स्ट और थर्ड सेगमेंट के बीच में होती है। I don't think you should try to remember the segments at this point. फिर उसके बाद फेरिंग्स आता है, मस्कुलर होता है जो कि मस्कुलर फेरिंग्स, उसके बाद oesophagus which is very much like anybody's digestive system, even humans में mouth, buccal cavity, pharynx, oesophagus. Oesophagus पांच से सात सेगमेंट के बीच में पतली सी ट्यूब है। फिर इसमें एक बढ़िया सेगमेंट है जिसको गिजार्ड बोलते हैं, जैसे कि कॉकरोच में था, जैसे कि बर्ड्स के पास होता है। काम भी सेम है, mastication of food, grinding of food. जो ये मिट्टी खाता है, मिट्टी क्यों खाता है ये? क्योंकि उसमें ह्यूमस पड़ा होता है, उस ह्यूमस को ग्राइंड करने के लिए प्रॉपरली मैस्टिकेशन के लिए गिजार्ड। गिजार्ड के जस्ट बाद में स्टमक, इसके पास क्रॉप नहीं होता स्टोरेज के लिए, ठीक है, जैसे बर्ड्स और कॉकरोच में तो क्रॉप होता है ना, इसके पास कोई क्रॉप नहीं है, सीधा स्टमक आ गया। स्टमक में कैल्सीफेरस ग्लैंड्स होते हैं। अगर आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आना हुआ, मुझे जो क्वेश्चंस लगते हैं कि आ सकते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ साथ साथ में। किस्मत अच्छी रही तो एक भी नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि ये आउट ऑफ सिलेबस है टॉपिक, लेकिन पिछली बार आ गया था तो इस बार क्यों छोड़ना है, तो ये इंपॉर्टेंट है कैल्सीफेरस ग्लैंड, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये ह्यूमिक एसिड जो कि ह्यूमस में होता है उसको न्यूट्रलाइज करते हैं, ठीक है। स्टमक के जस्ट बाद इंटेस्टाइन शुरू हो जाती है। सो इंटेस्टाइन शुरू होती है फिफ्टींथ सेगमेंट से, फिफ्टींथ सेगमेंट से इंटेस्टाइन शुरू होती है, ठीक है। तो पंद्रह से छब्बीसवें तक कोई ज़्यादा इसकी ज़िंदगी में बाहर नहीं है, सिंपल है। छब्बीसवें सेगमेंट में यहाँ पे दो ऐसे ट्रायंगुलर से स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको इंटेस्टाइनल सीका बोलते हैं। ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स रिलीज करते हैं ट्वेंटी सिक्स सेगमेंट में, और जैसे ही ये बनते हैं इंटेस्टाइन की किस्मत चेंज हो जाती है। इंटेस्टाइन के डोर्सल साइड पे एक फोल्ड आ जाता है, अंदर की साइड ऐसे फोल्ड आ जाता है, मतलब समझ रहे हो, जैसे मान लो ये इंटेस्टाइन है, ऐसे डोर्सल साइड पे अंदर की साइड ऐसे, मान लो ये दिस इज द कैविटी, ऐसे फोल्ड आ जाता है, ठीक है। इस फोल्ड को टिफ्लोसोल बोलते हैं। अगर क्वेश्चन आना हुआ तो टिफ्लोसोल पे आ सकता है, टिफ्लोसोल।
टिफ्लोसोल, ठीक है। ये 26 सेगमेंट, जब ये ऐसे कान से बने, इसके कानों के साथ साथ में ये शुरू हो गया 26 सेगमेंट से, ये फोल्ड एंड तक चलता है, बस लास्ट के 23 से 25 सेगमेंट्स को छोड़ता है, बाकी ये फोल्ड चलता रहता है। ये क्या करता है, बेसिकली एब्जॉर्प्शन सरफेस एरिया बढ़ाएगा, ठीक है, क्योंकि सारा एब्जॉर्प्शन इंटेस्टाइन में ही होना है। तो it is median dorsal fold to increase the surface area of absorption. Typhlosole it starts from 26th, ठीक है। ये वाला क्लियर है, आगे चलो। आवाज क्लियर है, क्वालिटी क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है? क्वालिटी क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है? चलो आगे, गुड। अगले पार्ट पे चलते हैं हम। एलिमेंट्री कैनाल के बाद हम आएंगे ब्लड वैस्कुलर सिस्टम में। ब्लड वैस्कुलर सिस्टम इसका बहुत ही यूनिक होता है। ब्लड वेसल्स है, कैपिलरीज है, हार्ट है। तुम्हें पता है फर्स्ट टाइम नर्वस जो ब्लड वैस्कुलर सिस्टम है वो एनालिडा में ही आया था, और सीधा ही उन्होंने छक्का मारा था, close type blood vascular system कर दिया था, ठीक है। नाउ ब्लड कहाँ से प्रोड्यूस होता है? इनके चौथे, पांचवें और छठे सेगमेंट में ऐसे गुच्छे लगे होते हैं, ब्लड ग्लैंड्स बोलते हैं उनको। Blood glands fourth, fifth, sixth segment पे होते हैं, ठीक है। इसमें एनसीईआरटी का डायग्राम दिया हुआ है, जो कि ब्लड सेल्स प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन ब्लड सेल्स जो है वो गैशियस ट्रांसपोर्ट नहीं करते, they are just phagocytic, ये ऐसे निकम्मे से हैं। हीमोग्लोबिन करते हैं, वो उस हीमोग्लोबिन को प्लाज्मा में मिक्स कर देते हैं। So that means haemoglobin is present but it is present in the plasma not in RBC. So आपको कंपेयर करने के लिए आ सकता है आरबीसी फ्रॉग का, earthworm का और ह्यूमन का, ठीक है। फ्रॉग में न्यूक्लिएटेड आरबीसी होता है लेकिन हीमोग्लोबिन के साथ, ह्यूमंस में ई न्यूक्लिएटेड आरबीसी होता है हीमोग्लोबिन के साथ, और earthworm में आरबीसी होता है लेकिन उसमें कोई हीमोग्लोबिन नहीं होता, ठीक है। Respiratory exchange through moist body surface, इनके पास कोई स्पेशल स्ट्रक्चर नहीं होता रेस्पिरेटरी एक्सचेंज के लिए, मॉइस्ट बॉडी सरफेस से ही एक्सचेंज होता है। अगर आप एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स पे आ जाओ तो इनके पास नेफ्रीडिया होता है। नेफ्रीडिया का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, एक साइड से फनल होती है ऐसे, ठीक है, जिससे कि ये पूरा जो यूरिया वगैरह है, यूरिया रिमूव करता है ना, इसका एक्सक्रीटरी वेस्ट यूरी, यूरियोटेलिक है ये, it's ureotelic. Frog भी और इवन ये भी यूरियोटेलिक है, कॉकरोच जो है वो यूरिकोटेलिक है। वो कलेक्ट करके और वो यहाँ से ऐसे इस पोर से रिलीज कर देता है। अब ये कहीं कहीं रिलीज करता है। कुछ नेफ्रीडिया है जो कि इंटेस्टाइन में ओपन होते हैं, तो इंटेस्टाइन में ही वो एक्सक्रीटरी वेस्ट डाल देते हैं, ठीक है, कुछ होते हैं जो बॉडी वॉल में बाहर की साइड जाके, मतलब ऊपर Earthworm के बाहर मॉइस्ट तो वो होता ही है ग्लैंड्स की वजह से, साथ में उनका गंदा गंदा वेस्ट भी लगा होता है। ठीक है, तो Earthworm को टच करने से वो सोच लेना ऊपर यूरिया यारिया सब लगा हुआ है। प्लस ये ऑस्मो रेगुलेशन भी करते हैं। ऑस्मो रेगुलेशन मतलब फ्लूइड का कॉन्सेंट्रेशन देखेंगे बॉडी में सही है कि नहीं। Nephridia remove urea and regulate the volume and composition of body fluid. ठीक है, अब ये दो जगह ओपन हो सकते हैं, या तो इंटेस्टाइन में या ऐसे भी ओपन हो सकते हैं, जैसे ऐसे है अंदर की साइड से ऐसे बॉडी सरफेस पे, बॉडी सरफेस पे भी ओपन हो सकते हैं। ठीक है, सो तीन प्रकार के नेफ्रीडिया है, कॉइल ट्यूब्यूल्स होती हैं, सेप्टल, इंटेग्यूमेंट्री एंड फेरेंजियल। जो सेप्टल होते हैं वो बेसिकली सेप्टा पे लगे होते हैं, present on both sides of intersegmental septa of segment 15 to last, और ये ओपन होते हैं इंटेस्टाइन में। इनको कैसे याद रखेंगे भैया, अगर इंटेस्टाइन में ओपन होना है तो इंटेस्टाइन खुद पंद्रहवें सेगमेंट से बनी है, पंद्रहवें से स्टार्ट होती है। बस तुम्हें देखो थोड़ी थोड़ी चीज़ें याद कर लो सेगमेंट वाइज। जो इंटेस्टाइन है वो पंद्रहवें सेगमेंट से बनती है, जो वो सीका सीका वाले ग्लैंड होते हैं वो छब्बीसवें सेगमेंट में होते हैं, और छब्बीसवें सेगमेंट से ही टिफ्लोसोल बनती है। एलिमेंट्री कैनाल में इतने का तुम सेगमेंट याद कर लोगे तो मेरे ख्याल से काफ़ी है। ठीक है, सो भैया पंद्रहवें से ही शुरू होती है ना, तो ये इसने जैसे ये सेप्टा पे लगे होते हैं, जैसे मान लो ये सेप्टा है, ये सेप्टा है, इस पे लगे होते हैं और ये ऐसे ओपन होते हैं एलिमेंट्री कैनाल इस इंटेस्टाइन के अंदर, ऐसे सेप्टा पे लगे होते हैं, ऐसे यहाँ पे ओपन होते हैं। ठीक है, present on both sides of intersegmental septa of segment पंद्रह से लास्ट के बीच में। देन इंटेग्यूमेंट्री नाम से ही पता चल रहा है कि भैया ये इंटेग्यूमेंट मतलब कि स्किन के ऊपर खुलेंगे, मतलब कि एपिडर्मिस के ऊपर खुलेंगे, मतलब बॉडी वॉल के बाहर फेंकेंगे चीज़ें। Attach to body wall of segment तीन से लास्ट, तो ये पहले दो सेगमेंट छोड़ती हैं कि यार क्या गंद मचाना, पहले पे तो सीटा भी नहीं होता, लेकिन पहले दो यार क्या यार खाना खा रही हूँ यार मैं यहाँ पे, तुम यूरिया डाल रहे हो, तो पहले दो सेगमेंट छोड़ दिए, तीसरे से लास्ट के बीच में इंटेग्यूमेंट्री होता है और ये ओपन होता है बॉडी सरफेस पे। ठीक है, फेरेंजियल होता है फेरिंग्स के पास, जहाँ ब्लड ग्लैंड होते हैं वहीं पे फेरेंजियल होता है, आ, क्या कहते हैं third fourth sorry fourth fifth six segment में। ठीक है, और ये भी अपना ओपन करते हैं इंटेस्टाइन में। ब्लड ग्लैंड भी फोर्थ फिफ्थ सिक्स में होता है ना, एक बार चेक कर लेते हैं, रुक जाओ। ब्लड ग्लैंड हाँ फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेगमेंट में, ये वाले भी फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेगमेंट में। ठीक है, देन ये डायग्राम मैं तुम्हें एनसीईआरटी से करा दूंगी। नर्वस सिस्टम अगर हम देखें तो बिल्कुल जैसा किसी भी नॉन कॉर्डेट का नर्वस सिस्टम होता है बिल्कुल वैसा ही इसका नर्वस सिस्टम होता है। जैसे मान लो ये इसका माउथ है, ये इसकी एलिमेंट्री कैनाल है, एलिमेंट्री कैनाल है, तो जहाँ फेरिंग्स है ना, कॉकरोच में भी पढ़ा था हमने, जहाँ फेरिंग्स है वहां पे यहाँ पे गैंग्लिया होते हैं जिनको सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया बोलते हैं, ठीक है। वो यहाँ से उनकी ऐसे करके एक्सॉन्स नीचे आते हैं, ठीक है। सो इसको ब्रेन भी बोल देते हैं, इस वाले गैंग्लिया को ब्रेन भी बोल देते हैं या सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया भी बोलते हैं, ठीक है। इसको नर्व रिंग बोलते हैं, नर्व रिंग बोलते हैं, ठीक है। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम की तरह काम करता है जो सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया है और जो नर्व रिंग है। और यहाँ पे ये एक और गैंग्लिया से मर्ज हो जाते हैं जो कि सब इसोफेजियल गैंग्लिया होते हैं, जो नीचे की साइड होते हैं। अब यहाँ से इनके एक्सॉन्स निकलना शुरू होते हैं, इनके एक्सॉन्स निकलना शुरू होते हैं, तो ये नर्व कॉर्ड बनाते हैं इस तरीके से, और यहाँ पे और गैंग्लिया ऐड होते रहते हैं, फिर नर्व कॉर्ड, तो मतलब डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड है बेसिकली। फिर यहाँ पे और गैंग्लिया, फिर यहाँ पे और गैंग्लिया, फिर यहाँ पे पीछे फिर एक्सॉन जा रहे हैं, फिर और गैंग्लिया, तो ऐसे हर सेगमेंट में गैंग्लिया होते हैं इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ से साइड वाली नर्व जा रही होती है इस तरीके से, जो बॉडी के अदर पोर्शंस में जाएंगी इस तरीके से, ठीक है। So this is nerve cord जो कि lower portion of the body में है। So this is ventral double, जैसा कि सभी नॉन कॉर्डेट्स में होता है, ventral double ganglionated solid. Clear? Nervous system clear? आगे चलेंगे। इनके पास आईज नहीं होती, but they have light receptors and touch sensitive receptors. तो लाइट जो होता है बेसिकली लाइट इंटेंसिटीज को डिटेक्ट करता है, और जो सेंसिटिव टू टच होता है बेसिकली वो वाइब्रेशंस वगैरह को डिटेक्ट करता है। एंड इनके पास कीमो रिसेप्टर्स भी होते हैं ताकि अपने आसपास का केमिकल एनवायरनमेंट नाप सकें, देख सकें। अब रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे आ जाएंगे। वाह यार, मैंने तो बहुत जल्दी पढ़ा दिया। बस रिप्रोडक्टिव सिस्टम और ख़त्म। डायग्राम्स देखने हम लोगों को, करना ही क्या है। बाय बाय। मैं तुम लोगों के लिए तुम, तुम लोगों के साथ रहूंगी कल भी, ठीक है, चिंता मत करो। मुझे पता है आखिरी दिन में कैसा होता है, कैसा फ्रीज रिस्पॉन्स आता है अंदर से, हाथ भी उठाने का मन नहीं करता। रिवीजन करना तो बहुत ही, मतलब जो मैं एवरेज स्टूडेंट्स की बात कर रही हूँ, जो अबव एवरेज स्टूडेंट्स हैं, जो बहुत टॉप लेवल के स्टूडेंट्स हैं, जो सब कुछ पढ़ चुके हैं, रिवीजन कर चुके हैं, मुझे समझ में आता है कि उनका क्या है, उनको तो ऐसे ऐसे करना है। वो तो यूट्यूब पे क्या पता वो लगा रहे हो कि अच्छा टॉप 500 क्वेश्चंस, प्रिडिक्टेड पेपर, प्रिडिक्टेड, पहली बात तो पेपर कभी प्रिडिक्ट नहीं हो सकता इस तरीके से। तुम एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस करा दोगे फिर तो प्रिडिक्टेड ही है, है ना। लेकिन मैं यही कहना चाहती हूँ, जो वीक बच्चे हैं या जो एवरेज बच्चे हैं, आप लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस ना करें, क्योंकि लास्ट दिन खासकर, लास्ट के 2-3 दिन खासकर, क्योंकि अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं, आपने मान लो आपने 400-500 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर दिए बायोलॉजी के लास्ट वाले दिन, तो उसमें से आएंगे कितने?
मैं आप लोगों को यही वो दूंगी सलाह, और इवन जो अच्छे बच्चे मैं यही सलाह दूंगी कि आप रिवीजन कीजिए फास्ट फास्ट। मैं ये नहीं कहती कि यूट्यूब पर रिवीजन कीजिए, यूट्यूब बंद कर दो चाहे, ठीक है। अगर तुम्हारा पहले से रिवाइज्ड है, नोट्स बने हुए हैं, तो बस नोट्स अपने पढ़ते जाओ, सब कुछ रिवीजन करो, अपने फैक्ट्स, अपने फिगर्स, अपने जो रॉ डेटा है जिस पे क्वेश्चंस आएंगे उनको रिवाइज कर लो। बाकी मैं पूरी कोशिश करूंगी कि तुम लोगों के साथ लग लग के रिवाइज करा दूं, सिर्फ इसलिए ताकि तुम लोगों का मनोबल ना टूटे और तुम लोगों के साथ जितना हो सकेगा, जितना मेरे से बोला जाएगा मैं उतना रिवाइज कराऊंगी। सुबह सात बजे मैंने प्लांट फिजियोलॉजी की क्लास रखी है, ठीक है, तो वो मैं लूँगी ही लूँगी, उसको मैं डिच नहीं करूँगी जब तक कि देखो लाइट ही ना चली जाए, उसका मैं कुछ नहीं कह सकती, या कोई टेक्निकल एरर ना आ जाए। नहीं तो मेरी क्लास प्रिपेयर्ड है, मेरे नोट्स प्रिपेयर्ड है, मैं सुबह सात बजे उठ के नौ बजे तक तुम्हारी प्लांट फिजियोलॉजी रिवाइज करा दूंगी। रिवाइज करते रहो, किसी भी तरीके से अपनी हिम्मत मत हारो, समझ गए। चलो आगे, रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अगर हम बात करें तो these are hermaphrodites, bisexual होते हैं ये, ठीक है। That means both male and female sex organs are in one organism, ठीक है। और जब ये मेटिंग करते हैं तो ये ऐसे एक दूसरे के ऊपर उल्टे लेट जाते हैं, ऐसे, इसको बोलते हैं जक्स्टा पोजीशन में लेटना, इस तरीके से, ठीक है। तो इसका ना एटीन सेगमेंट में मेल पोर होता है, जेनिटल पोर होता है, ठीक है, मेल जेनिटल पोर, दो पोर्स होते हैं जहां से वो स्पर्मेटोफोर के पैकेट फेंकते हैं दूसरे बंदे पे, दूसरे earthworm पे। तो इधर वाला इधर फेंकता है, जैसे मान लो इसका इधर मुंह है तो इसका एटीन सेगमेंट यहाँ आ गया, एटीन सेगमेंट इसके स्पर्माथीका में भर देता है अपने स्पर्म, और इसका एटीन सेगमेंट इसके स्पर्माथीका में भर देता है, तो ये एक दूसरे को फर्टिलाइज कर देते हैं, समझ रहे हो। स्पर्मेटोफोर्स क्या होता है, packets of sperms, they are exchanged during mating. अब देखो इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम समझने में थोड़ा सा ऐसा लगता है, एनसीईआरटी में बहुत गंदपन दिया हुआ है, पर अगर तुम ध्यान से देखोगे तो मैं तुम्हें इस डायग्राम से समझा दूंगी पक्का। देखो <clears throat> फर्स्ट सेगमेंट मान लो यहाँ है, तो फिफ्थ यहाँ पे होएगा, फिफ्थ और सिक्स्थ के बीच में दो पेयर ऑफ स्पर्माथीका है, सिक्स्थ और सेवेंथ के बीच में दो पेयर ऑफ स्पर्माथीका है, सेवेंथ और एट्थ और एट्थ और नाइन्थ के बीच में दो पेयर ऑफ स्पर्माथीका है, मतलब टोटल आठ स्पर्माथीका हो गए। अब मेल फीमेल तो कुछ होता नहीं, मुझे ये लिखना ही नहीं चाहिए था, male female, male is equal to female, male female सब सेम ही है ना, इसमें अलग अलग तो है नहीं, तो हर earthworm में ऐसे स्पर्माथीका होंगे। अब देखो कुछ नहीं है, नाइन्थ में कुछ, नाइन्थ के बाद नीचे आ जाओ टेंथ में, टेंथ में दो बड़े बड़े बैग मिलेंगे, ठीक है, जिनको हम टेस्टिस सैक्स बोलते हैं, टेस्टिस के बैग टेंथ और इलेवेंथ में। उसके अंदर आपको दो छोटू छोटू टेस्टिस मिलेगी, दो इधर दो इधर।
ठीक है। अब टेस्टिस क्या होता है? स्पर्मेटो स्पर्मेटोगोनिया नामक सेल्स बनाती है। स्पर्मेनो स्पर्मेटोगोनिया यहाँ पे रिलीज हो जाते हैं टेस्टिस सैक में। यहाँ स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्म बनता है। ये ब्लू कलर के जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया है सेमिनल वेसिकल्स में, जो कि एक्चुअली येलो कलर के होते हैं, बट मैंने ब्लू कलर के बनाए हैं। लेकिन ये टेस्टिस सैक में ऐसा नहीं होता कि दोनों में ऐसे है, नहीं, नीचे वाले में है, ऊपर वाले में नहीं है, फिर इससे नीचे है, मतलब कि ये इलेवेंथ और ट्वेल्थ सेगमेंट में है। वो सेमिनल वेसिकल में चला जाता है स्पर्मेटोगोनिया, सेमिनल वेसिकल से वो मैच्योर हो जाता है, स्पर्म बन जाता है। फिर ये यहाँ से बाहर निकल के फिर से टेस्टिस सैक में आता है। अब ये स्पर्म यहाँ पे फनल्स में इकट्ठे हो जाते हैं, दो फनल इधर लगी होती है, दो फनल इधर लगी होती है, ये स्पर्म इधर फनल में चले जाते हैं। इन फनल्स को हम बोलते हैं, कहाँ लिखा है मैंने, कहाँ लिखा है मैंने, फनल्स लिखी नहीं मैंने, यहाँ लिख देती हूँ, these are funnels जो कि स्पर्म को कलेक्ट करती हैं। तो ये हर सैक में दो होती हैं, तो ये ऊपर वाले सैक में भी दो, नीचे वाले सैक में भी दो। सेमिनल वेसिकल ऐसे नहीं है, ऊपर वाले खाली सैक है, तो ऊपर वाले के स्पर्म जो ऊपर वाले के जो स्पर्मेटोगोनिया है वो इधर जाते हैं मैच्योर होने के लिए, और इधर वाले के स्पर्मेटोगोनिया है वो नीचे जाते हैं मैच्योर होने के लिए, फिर ये वापस अपने अपने बैग्स में आ जाते हैं। अब स्पर्म मैच्योर होके अल्टीमेटली दोनों फनल से, दोनों फनल से इकट्ठा हो गया, इन ट्यूब्स में चला गया। इन ट्यूब्स का नाम है वासा डेफरेंशिया। अब टेस्टिस तो है दसवें और ग्यारहवें सेगमेंट में, तो ये ऐसे ट्रैवल करेगी, टुट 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 टुट, ये जाएगी एटीन्थ सेगमेंट में। एटीन सेगमेंट में दो बड़े बड़े ग्लैंड्स पड़े हुए हैं, जिनको कि मैंने लिख दिया यहाँ पे, नहीं लिखा, जिनको कि मैं लिखूंगी प्रोस्टेट ग्लैंड्स, प्रोस्टेट ग्लैंड्स, ठीक है। और ये प्रोस्टेट ग्लैंड की डक्ट से मिल जाएंगे, मतलब एनसीईआरटी में दिखाया जैसे प्रोस्टेट ग्लैंड के अंदर घुस गए, ठीक है, उसकी डक्ट से मिल लेंगे होंगे। अल्टीमेटली प्रोस्टेट ग्लैंड की सिक्रीशंस प्लस स्पर्म इन डक्ट से निकल के आएगी। ये दो डक्ट हैं जिनको मैंने मार्क किया है, common prostate and spermatic duct, क्योंकि प्रोस्टेट की भी सिक्रीशंस है और स्पर्म भी है इसमें। ये निकल के यहाँ 18 सेगमेंट में दो ओपनिंग्स में खुलेंगी वेंट्रल साइड पे। जो सेक्सुअल ओपनिंग्स हैं वो वेंट्रल साइड पे होती हैं, ठीक है। तो डोर्सल वेंट्रल आप ऐसे पता लगा सकते हो। Earthworm की एक बहुत मोटी ब्लड वेसल होती है, वो पूरे डोर्सल साइड पे ऐसे खींची होती है। जैसे टिफ्लोसोल भी डोर्सल साइड पे है, लेकिन टिफ्लोसोल आपको बाहर से नहीं दिखेगी, टिफ्लोसोल तो अंदर फोल्ड है, आपको बाहर से earthworm की एक डोर्सल ब्लड वेसल दिखती है। तो आप डोर्सल और वेंट्रल ऐसे ही आप डिस्टिंग्विश कर सकते हो। Dorsal is by blood vessel और जो वेंट्रल है उसमें सेक्सुअल ओपनिंग्स है। सो, आपका एटीन सेगमेंट में मेल जेनिटल पोर्स है, दो हैं ये।
समझ में आ गया मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम क्या बोला मैंने? दसवें और ग्यारहवें में दो बैग्स हैं, थैलियाँ हैं, जिनमें एक एक पेयर टेस्टिस का पड़ा हुआ है, जहाँ से स्पर्मेटोगोनिया बनते हैं, लेकिन स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्म टेस्टिस में नहीं बनता, वो अपने टेस्टिस के सैक्स में छिड़क देते हैं अपने स्पर्मेटोगोनिया, जो कि सेमिनल वेसिकल में चले जाते हैं, जो कि एक ग्यारहवें सेगमेंट में, एक बारहवें सेगमेंट में है। ठीक है, वहाँ पे वो स्पर्म बनते हैं और फिर वो वापस अपने सैक्स में चले जाते हैं। सैक्स में फनल्स ऐसे होती हैं, हर सैक में दो फनल्स होती हैं, वो स्पर्म को कैच करती है और अल्टीमेटली वास डेफरेंस को देती है। वास डेफरेंस से कलेक्ट होकर प्रोस्टेट के पास जाता है अठारहवें सेगमेंट में। ठीक है, अब प्रोस्टेट काफ़ी बड़ा होता है, सेवनटीन से ट्वेंटी फर्स्ट सेगमेंट तक चलता है। प्रोस्टेट अपनी सिक्रीशंस भी मिला देता है उसमें, प्रोस्टेटिक डक्ट में मिला, मिल जाता है जाके वास डेफरेंशिया। फिर एक डक्ट निकलती है जिसको बोलते हैं common prostate and spermatic duct. ये निकल के अठारहवें सेगमेंट में दो ओपनिंग से ओपन हो जाती है। ठीक है, ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम क्या है? बहुत ही सिंपल है, मेल की तरह परेशान नहीं करता। बारहवें और तेरहवें सेगमेंट के बीच में जो सेप्टम है, ये वाला, उसकी वॉल पे दो छोटी छोटी टेस्टिस लगी है, सॉरी ओवरीज लगी है, I am so sorry, ovaries लगी है। ठीक है, वो वहाँ से ओवम रिलीज करती हैं और यहाँ पे दो फनल्स होती हैं जिसको हम ओवेरियन फनल बोलते हैं। जैसे यहाँ पे स्पर्म के लिए फनल थी, यहाँ पे ओवम के लिए फनल है, ऐसे फनल होती हैं। ये फनल जो है अपना अपना ओवम कलेक्ट करती हैं और इन डक्ट्स में जाती हैं। ये वाली डक्ट्स, इन डक्ट्स को हम ओवी डक्ट बोल देते हैं। ओवी डक्ट सीधा ओपन होती है एक पोर में, फोर्टीन सेगमेंट का सिंगल पोर वेंट्रल साइड पे, जिसको कि हम फीमेल, फीमेल जेनिटल ओपनिंग बोल देते हैं। So female genital opening is on the fourteen side और male genital opening is on the eighteen segment, fourteen और एटीन्थ। तो जब ये दोनों ऐसे मेट करेंगे तो ये ऐसा नहीं अपने एटीन से इसके फोर्टीन में सीधा ऐसे नहीं, ये अपने एटीन से स्पर्माथीका में डालेगा। तो जैसे इसने एक और वॉर्म से मेटिंग करी तो उसका स्पर्म इसके स्पर्माथीका में स्टोर हो गया यहाँ पे। फिर क्या होगा, स्पर्माथीका में स्टोर हो गया, यहाँ से फिर ओवम रिलीज हुए, फिर ये ओवम जो यहाँ से रिलीज हुए और ये स्पर्म जो यहाँ पे स्टोर किए हैं इसने, ये दोनों ककून में चले जाएँगे। ककून कौन सिक्रीट करेगा, जो क्लाइटेलम रीजन है ना, ग्लैंडुलर क्लाइटेलम रीजन है, वो ककून सिक्रीट करेगा। ठीक है, उस ककून में यहाँ से स्पर्म निकलेंगे और यहाँ से ओवम निकल के भर जाएँगे, वहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो जाएगी। फिर वो वॉर्म ऐसे निकल जाएगा, जैसे रबड़ बैंड के बीच में से ऐसे है ना राउंड, ये ककून है ऐसे, इसमें फर्टिलाइजेशन हो गई, फिर ये वॉर्म ऐसे करके निकल जाएगा, ककून मिट्टी में गिर जाएगा। ठीक है, हर ककून में तीन हफ्ते तक अंदर बच्चा डेवलप होएगा और टू टू टेन छोटा छोटा earthworm, टू टू ट्वेंटी छोटा छोटा earthworm वहाँ से निकलेगा। एवरेज में चार निकलते हैं, कोई लार्वल स्टेज नहीं होती।
Sperm and egg are deposited in the cocoon produced by clitellum. Fertilization and development within cocoon. Cocoon containing fertilized eggs slips off the worms and deposited in soil. After 3 weeks, 2 to 20 babies come out. Average is 4. No larval stage, मतलब डायरेक्ट डेवलपमेंट होती है। देखो 2021 में क्या क्वेश्चन आया था, जो आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आया था, करो। Following are the statements about prostomium of earthworm. Correct answer ढूंढना है आपको। It serves as covering for mouth, सही है। It helps to open cracks, सही है। It is one of the sensory structures, सही है। It is first body segment, नहीं पेरिस्टोमियम होता है ना फर्स्ट क्या कहते हैं बॉडी सेगमेंट, तो ए बी सी आंसर होना चाहिए, ठीक है। Next, Pheretima and its close relatives derives nourishment from, 2012 question है। Small pieces of fallen leaves of maize etcetera, decaying fallen leaves and soil organic matter होना चाहिए। ह्यूमस से करता है ना ये अपना न्यूट्रिशन। आंसर क्या होना चाहिए? फ्रेश तो नहीं होना चाहिए, रुको मैं चेक कर लेती हूँ, एनसीईआरटी पढ़ लेते हैं एक बार, रुको। 34 इयर्स, एक बार मैं आंसर चेक कर देती हूँ, रुक जाओ। तुम लोगों ने लिखा आंसर? करेक्ट आंसर क्या है? फिर भी चेक कर देती हूँ, रुको। 2012, 49th question, B है, बी है, बी ही है, ठीक है। One special feature of earthworm is that fertilization of eggs occur inside the body. The typhlosole great, greatly increases the effective absorption area of the digested food in the intestine. The S-shaped seta embedded in the integument are defensive weapons. It has long dorsal tubular heart.
नहीं, लॉन्ग डोर्सल ट्यूबुलर हार्ट जो होता है वो अर्थ कॉकरोच का होता है। ये डिफेंस वेपन्स नहीं होते, ये मूवमेंट के लिए होते हैं। टिफ्लोसोल ग्रेटली इंक्रीज करती है सरफेस एरिया, ये सही है। फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर नहीं होता, फर्टिलाइजेशन ककून में होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following structures in Pheretima is correctly matching with its function? Clitellum secrete cocoon, ये सही है। गिजार्ड नहीं, ये मैस्टिकेशन ऑफ फूड के लिए, डाइजेशन के लिए नहीं है, एब्जॉर्प्शन के लिए नहीं, एब्जॉर्प्शन इंटेस्टाइन में होती है। Seta defence no, typhlosole storage of extra nutrients no. मेरे ख्याल से आप लोगों को आइडिया लग गया कैसे क्वेश्चंस आएंगे। कुछ कुछ मेन चीजें हैं, वहीं से क्वेश्चन आएंगे बेटा। राना टिग्रीना का है तो चलो छोड़ो, राना टिग्रीना छोड़ो, एक बार एनसीईआरटी देख लें इसकी, एक बार एनसीईआरटी देख लेते हैं, थोड़ा डायग्राम देख लेते हैं। देखो यहाँ से अपन ने सारी बात कर ली, ये वाली बात कर ली अपन ने, ठीक है, ये वाली बात अपन ने सारी की सारी कर ली है कि earthworm भैया body is divided into 100 to 120 metameres, the dorsal surface of the body, the dorsal surface of the body is marked by a dark mid dorsal line, dorsal blood vessel, ठीक है, along the longitudinal axis. The ventral surface is distinguished by presence of genital openings, ठीक है, so ventral पे genital openings, ऊपर पे dorsal median blood vessel. Anterior end consists of mouth and the prostomium, a lobe which serves as covering for the mouth and a wedge to force open the cracks in which the earthworm may crawl. The prostomium is sensory in function. The first body segment is called peristomium, which contains the mouth in a mature worm segments. इसमें कोई दिक्कत? मेल जेनिटल अपर्चर यहाँ पे है। मेल जेनिटल अपर्चर, अपर्चर के आसपास दो जगह जेनिटल पैपिला दिए हुए हैं। ये बेसिकली फीमेल को होल्ड करने के काम आते हैं जेनिटल पैपिला, ठीक है। तो ये मेल का जहाँ पे अपर्चर है ना, उसके दोनों साइड पे आपको मिलेंगे। ये हो जाएगा पूरा, ये हो जाएगा। ये डायग्राम में कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे माउथ, यहाँ पे pharynx, oesophagus, gizzard, stomach, pre typhlosolar part of intestine, क्योंकि 15 से 26 तक तो टिफ्लोसोल नहीं होता, 26 में भी इंटेस्टाइनल सीकम आता है, फिर टिफ्लोसोल हो जाता है, ठीक है। इंटेस्टाइनल ल्यूमन, टिफ्लोसोल, लिम्फ ग्लैंड्स दिए हुए हैं, चिंता मत करो लिम्फ ग्लैंड्स की, वैसे देख लो लिम्फ ग्लैंड्स, ठीक है। ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। मैंने इसको सर्कुलेटरी सिस्टम को नहीं कराया डिटेल में, मुझे नहीं लगता कि ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि इस डायग्राम में, इतना कॉम्प्लेक्स डायग्राम में तुम लोगों से क्वेश्चन पूछेगा, मुझे तो नहीं लगता, बट फिर भी चलो देख लेते हैं। डोर्सल ब्लड वेसल ये वाली है जो ऊपर से दिखेगी आपको, ये वाली, ठीक है। ये वेंट्रल ब्लड वेसल है, और डॉर्सल और वेंट्रल जो है वो लेटरल हार्ट से ज्वाइंट है, तो मतलब तुम्हें पता चल गया कि डॉर्सल ट्यूबुलर हार्ट नहीं है इसका, ऐसे लेटरल हार्ट्स हैं इसके, दो इधर, ठीक है, लेटरल इसोफेजियल हार्ट्स हैं दो इधर, तो मतलब वो ऐसे हार्ट्स इसके ऐसे रिंग में है, ऐसे ट्यूब्स में नहीं है ऊपर, ठीक है। मतलब दो ब्लड वेसल्स को ज्वाइन करने के लिए जो रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स हैं उन्हीं को हार्ट बोला हुआ है, अलग से कोई वो नहीं है। ये वाला डायग्राम देख लो एक बार, ये माउथ है, ये बकल कैविटी है, यहाँ देखो ये जो तीन वो दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, ये फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेगमेंट में है, ये टफ्ट्स ऑफ फेरेंजियल नेफ्रीडिया भी मार्क किया हुआ है और ब्लड ग्लैंड्स भी मार्क किए हुए हैं, तो वही है फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेगमेंट में ही है वो, ठीक है। ये इंटेग्यूमेंट्री नेफ्रीडिया, इंटेग्यूमेंट्री नेफ्रीडिया मतलब जो कि, अ, इंटेग्यूमेंट पे ओपन होंगे, वो फर्स्ट थ्री सेगमेंट्स में नहीं होते, है ना, बाकी तो हर जगह है। Then forest of integumentary nephridia मतलब जो क्लाइटेलम रीजन है उसमें बहुत ज़्यादा होते हैं, जो क्लाइटेलम रीजन होता है उसमें बहुत ज़्यादा होते हैं इंटेग्यूमेंट्री नेफ्रीडिया, ठीक है। और ये सेप्टल नेफ्रीडिया जो सेप्टा पे होते हैं, सेप्टल नेफ्रीडिया कहाँ से होते हैं, फिफ्टीन से आगे होते हैं, क्योंकि वो इंटेस्टाइन में ओपन होते हैं, तो इंटेस्टाइन तो होती फिफ्टीन से। ये हो जाएगा। ये डायग्राम तो प्रीटी मच क्लियर है आई थिंक। चलो thank you so much, I hope तुम लोगों को, अम, बहुत फ़ायदा होगा इस क्लास का। जस्ट बिकॉज ना ये होता है कि आपने सब कुछ कर भी लिया हो, मतलब अगर तुमने सब कुछ कर लिया हो तो, तो भी तुम्हें ये लगता है कि यार इससे क्वेश्चन आ गया तो मार्क्स कट जाएंगे, तो मैंने सोचा कि मैं ये कराना म-, मतलब ज़रूरी है, तो मैंने करा दिया ये, ठीक है, अपनी तरफ से। कल सुबह मैं तुम्हें प्लांट फिजियोलॉजी के लिए मिलूंगी पक्का, सुबह सात बजे, सात से नौ तक कम से कम प्लांट फिजियोलॉजी तुम्हारी कंप्लीट रिवीजन करा दूंगी मैं, वहाँ से नंबर नहीं कट सकते फिर तुम्हारे, ठीक है। चलो I will see you, thank you, bye.